Auto ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ Encounter ਕੀਤਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ Encounter ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਤਿੰਨ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਦਕਿ ਦੋ ਭੱਜਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਦਰਅਸਲ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਗੁਪਤ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਲੁਟੇਰੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਲੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਨ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸਿਓਂ ਦੀ ਘੇਰਾ ਪਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਚਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਦੀ ਜਵਾਬੀ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਦਕਿ ਦੋ ਭੱਜਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਦਰਅਸਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਨੁਸਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਦਰਅਸਲ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਆਟੋ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਸ ਆਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁੰਨਸਾਨ ਰਸਤੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਉਤਾਰ ਕੇ ਇਹ ਫਰਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਲਗਾਤਾਰ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇਸ ਘਟਨਾ ਸੰਬੰਧੀ ਸੂਚਨਾਵਾਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤਿੰਨ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਿਆ। ਤਾਂ ਆਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਲੁੱਟਣ ਵਾਲੇ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਾਬੂ ਕੀਤਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਦੋ ਦੇ ਪੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਲਾਜ ਦੇ ਲਈ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਦਰਅਸਲ ਪੰਜ ਇਹ ਲੁਟੇਰੇ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗਿਰੋਹ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਲਗਾਤਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਈ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਅਤੇ ਲੈਪਟਾਪ ਵੀ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਨੇ।
Ghaziabad police commissionerate के थाना विजयनगर में मुखबिर खास के जरिए एक सूचना प्राप्त हुई कि विजयनगर के सिद्धार्थ विहार के डंपिंग ग्राउंड एरिया में ऑटो में सवारियों के साथ लूट करने वाले एक गैंग के कुछ सदस्य यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं और वो कुछ सामान को बेचने के लिए आए हुए हैं। इस सूचना पर तत्काल ही विजयनगर की पुलिस द्वारा रिएक्ट किया गया। वह एक टीम जब यहाँ मौके पर पहुंची तो 5 लोग यहाँ पर मौजूद थे और जब उन 5 लोगों के गिरफ्तारी करने का प्रयास किया गया तो उन्होंने मौके से भागने का प्रयास किया और जब पुलिस टीम द्वारा उन्हें रोकने की कोशिश की गई तो उन्होंने जान से मारने की नीयत से पुलिस पर फायरिंग कर दी है और इसमें जवाबी फायरिंग में पुलिस ने भी अपना बचाव किया है और इसमें 2 व्यक्तियों के पैर में जवाबी फायरिंग में गोली लगी है और एक व्यक्ति को यहाँ से मौके से गिरफ्तार किया गया है व 2 अन्य लोग मौके से भागने में कामयाब हो गए हैं। जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है उसका नाम अरमान है और जब उससे पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो सामान को खरीदने के लिए आया हुआ था। जिन 2 व्यक्तियों के पैर में गोली लगी है उनके नाम है दीपक और अभिषेक और जो 2 व्यक्ति भागने में कामयाब हो गए हैं उनके नाम उसने अंकुर और अंकित बताए। पूरी घटनाक्रम में यहाँ ये पता चला कि जो 4 लोग थे, अंकुर, अंकित, अभिषेक और दीपक, ये ऑटो में सवार जो सवारियां थी उनको बैठाते थे और उनके साथ लूट किया करते थे और हाल फिलहाल में इन्होंने इस क्षेत्र में विजयनगर व आसपास के क्षेत्र में कुछ घटनाओं को अंजाम दिया है।
हाल ही में कोतवाली में एक छात्र के साथ में जो लूट की घटना हुई थी, जिसमें उसका मोबाइल लूट लिया गया था, उस घटना को भी इसी गैंग द्वारा अंजाम दिया गया था। और यहाँ पर ये उसी घटना से जुड़े हुए सामान को बेचने के लिए आए थे और इसमें जो दो व्यक्ति भागे हुए हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए तत्काल ही टीमों को रवाना कर दिया गया है और जो दो घायल अभियुक्त हैं उनको प्राथमिक उपचार हेतु भिजवाया गया है। और इनके पास से यहाँ पर कुछ मोबाइल, दो लैपटॉप, एक टैबलेट और दो तमंचे और चार जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। साथ ही जिस टेम्पो से ये लूट किया करते थे वो टेम्पो भी यहीं घटनास्थल पर मिला है। इन्होंने ये भी बताया कि इन्होंने कुछ बाइकों की भी चोरी की है और उनकी लोकेशन इन्होंने बताई है, जिनकी रिकवरी के लिए तत्काल ही टीम निकाल दी गई है। इस पूरे घटनाक्रम में आगे की वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।